कभी सर्वे महंगाई पर किया गया, कभी सर्वे बेरोजगारी पर किया गया।
मस्जिदों के ऊपर, दरगाहों के ऊपर लगातार हमले किए जा रहे हैं, टारगेट किया जा रहा है।
कानून के रखवाले कानून को अपने हाथ में लिए है।
के बाबरी मस्जिद का जो जजमेंट आया था सुप्रीम कोर्ट के जरिए,
मेन स्ट्रीम मीडिया को चुल्लू भर पानी में डूब मर जाना चाहिए।
कांग्रेस पार्टी किस तरह से अपना किरदार निभा रही है,
वहां के एमपी, एमएलए और 2000 से ज्यादा लोगों के ऊपर एफआईआर हुई
कहीं ना कहीं वो BJP के साथ ताईद में हमेशा नजर आते हैं।
और ऐसे लोगों को दो टके की औकात जिसकी नहीं है,
सड़कों पर गाड़ियों को तोड़फोड़ कर रहे थे, हमले कर रहे थे।
क्योंकि रूलिंग क्लास वो पोलराइज कर कर हमेशा के लिए पावर में रहना चाहता है।
अस्सलाम वालेकुम, आदाब दोस्तों, gulbarga headlines के आज एक्सक्लूसिव इंटरव्यू हमारे साथ Gulbarga शहर के एक मिल्ली लीडर एडवोकेट Wahaj Baba हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। जिस तरह से आप लोग जानते हैं, मुल्क भर में मसाजिद और दरगाहों को लगातार यहाँ पर टारगेट किया जा रहा है, मुसलमानों के जो सेंटिमेंट्स को हर्ट करने की कोशिश की जा रही है। वक्फ अमेंडमेंट बिल हो गया, उसके अलावा मस्जिदों के ऊपर, दरगाहों के ऊपर लगातार हमले किए जा रहे हैं, टारगेट किया जा रहा है। उन तमाम इश्यूज़ की वजह क्या है, कौन इसके पीछे है, किस तरह से मुसलमानों के इसके ऊपर रिएक्ट करना चाहिए, तमाम चीज़ों पर बात करने के लिए आज हमारे साथ यहाँ पर एडवोकेट Wahaj Baba मौजूद हैं। तो मैं सबसे पहले Wahaj Baba साहब का gulbarga headlines के इस एक्सक्लूसिव सेशन में welcome करता हूँ।
Thank you very much, शुक्रिया बहुत
बाबा, जिस तरह से जिस तरह से आप देखते हैं कि उत्तर प्रदेश में Sambhal का इंसिडेंट हादसा हमारे सामने मौजूद है, पांच मुसलमान वहाँ पर कत्ल किए गए, शहीद किए गए। उसके बाद कुछ अरसा नहीं गुजरा, वहाँ का अफसोस, वहाँ का गम मुसलमानों के दिलों से नहीं उतरा और अजमेर की बारगाह ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की Darga पर वहाँ पर क्लेम किया जा रहा है कि महादेव का टेम्पल वहाँ पर मौजूद है और इसके ऊपर जिस तरह से कोर्ट इंटरटेन कर रही है इन तमाम चीज़ों को, एक मामूली तंजीम का कोई शख्स वहाँ पर जाता है, मंदिर होने का दावा करता है, फिर उसको हाई कोर्ट वहाँ पर उसके पिटीशन को एक्सेप्ट करती है, फिर इस तरह से जो पूरा माहौल मुल्क भर में बनाया जा रहा है, इसकी क्या वजह हो सकती है?
बहुत। बेबुनियाद तरीके से विष्णु गुप्ता ने सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की Darga पर एक पिटीशन फाइल की, जो बहुत सारे लोग इंतशार पैदा करने के लिए, चीप पब्लिसिटी हासिल करने के लिए करते रहते हैं। मगर Ajmer Sharif की सिविल जज साहब ने उसे जो अलाउ किया वो बहुत ज़्यादा कंसर्न है, अफसोसनाक है। वो मेंटेनेबिलिटी कॉज ऑफ एक्शन पर, शवाहिद ना होने पर, आ, वो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट की बुनियाद पर वो उसे दावे को डिसमिस कर कर रिजेक्ट कर दे सकते थे, ताकि देश का माहौल जो है, जब से ये शरपसंद ने एप्लीकेशन फाइल की है, दावा किया है, पूरे देश भर में माहौल एक तनाव में है। बहुत सारे लोगों की इमोशनल अटैचमेंट Darga से है, वो हर्ट हो रहा है।
और Darga शरीफ पूरे देश के national integration, communal harmony, Ganga Jamuna तहजीब का मरकज है। वहां पर Darga शरीफ में न सिर्फ मुसलमान नहीं बल्कि सैकड़ों करोड़ों की तादाद में हिंदू भाई, क्रिश्चियंस भाई, सिख, मुस्लिम, तमाम मजहब के तमाम समाज के लोग वहां पर जाते हैं, जो 800 सालों से किसी किस्म का controversy नहीं, किसी किस्म का डिस्प्यूट नहीं। तो आज उस Darga शरीफ को डिस्प्यूटेड बनाने की एक नापाक साजिश की गई है। ऐसे लोगों को सुप्रीम कोर्ट खुद एक इंस्ट्रक्शंस देना चाहिए, जैसा Sambhal के issue में सुप्रीम कोर्ट ने अपने दूसरे कोर्ट्स को इंस्ट्रक्शंस दिया है, उसी तरीके से ऐसे जजेस जो हैं उसे सुप्रीम कोर्ट इंस्ट्रक्शंस दे, देश का माहौल खराब ना हो, ऐसे पिटिशंस को एंटरटेन ना किया जाए। और पूरी उम्मीद है कि आने वाली सुनवाई में ये पिटीशन डिसमिस होगा।
बाबा, जिस तरह से अभी आपने प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 का जिक्र किया, उसके मुताबिक हम देखते हैं कि क्लियर ये वाज़ेह है कि 1991 के बाद जितने भी बाबरी मस्जिद को छोड़कर जितने भी इबादत गाह हैं, मस्जिद है, Darga है, मंदिर है, जो जहाँ है वहीं पर रहना है, उसके ऊपर कोई किसी तरह का क्लेम नहीं कर सकता। इसके बावजूद भी जो हाई कोर्ट्स इस तरह की मामूली कोई ऑर्गेनाइजेशन वाला आउट कर बोलता है कि वहाँ पर टेम्पल है तो उसके पिटीशन को एक्सेप्ट किया जाता है, वहाँ पर सर्वे करने के लिए ऑर्डर दिए जाते हैं। तो कहीं ना कहीं ऐसे आपको लगता है कि क्या सिर्फ एक तंजीम इसके ऊपर काम करिए कि उसके पीछे कोई पॉलिटिकल उनको सपोर्ट्स मिल रहा है, कौन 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 इसके अंदर इन्वॉल्व हो सकते हैं?
जब तक रूलिंग क्लास ऐसे एलिमेंट्स को सपोर्ट नहीं करती, ये लोगों की हिम्मत नहीं होती। ये कौन है? रूलिंग क्लास चाहती है कि देश के रियल इश्यूज छुप जाएं, ऐसे नॉनसेंस इश्यूज को लेकर आकर देश के लोगों को इसी में बिजी रखा जाए। Modi जी प्राइम मिनिस्टर ये कहते हैं कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, ये तमाम बातें कहते हैं, मगर पूरे देश में एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को टारगेट किया जा रहा है। यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर इन्वॉल्व क्यों नहीं होते? क्यों ऐसे लोगों को रोक रोकते नहीं? आरएसएस के चीफ ने कहा कि हर एक मस्जिद के नीचे शिवलिंग नहीं देखना चाहिए, मगर वो बहुत देर कर गए बोलने में, क्योंकि वही उन्हीं की संगठन ने इतना जहर भर भर दिया है देश के माहौल में। आज सिर्फ एक स्टेटमेंट से काम नहीं चलने वाला। आज ऐसे फ्रिंज एलिमेंट्स को पनिश करने की जरूरत है जो देश का माहौल, देश का आपसी भाईचारगी को जो खत्म करना चाहते हैं, ऐसे लोगों को पनिश करने की जरूरत है और जेलों के सलाखों के पीछे डालने की जरूरत है।
तो जिस तरह से आप देखिए बाबरी मस्जिद का जो जजमेंट आया था सुप्रीम कोर्ट के जरिए, पैंतीस साल मुसलमानों ने उसके ऊपर जो है ना लगातार एहतजाज करते आ रहे थे। छः दिसंबर को मस्जिद की वहाँ पर जो है ना किस तरह से क्लेम किया जा रहा है उस पर नाराज़गी जाहिर करते आ रहे थे। आप भी कई एहतजाज किए। जब जजमेंट की बात आ रही थी, मुसलमानों को सब्र करने के लिए वहाँ पर ऐलान किया गया, मुसलमानों को दिल बड़ा करने के लिए कहा गया। जब मंदिर वहाँ पर जब बनाई जा रही थी, मुसलमानों ने सब्र की। एक तरफ मुसलमानों ने दिल बड़ा किया, दूसरी तरफ आज ये लोग कुछ लोग ऐसा कर रहे हैं कि क्या मुसलमानों ने बाबरी मस्जिद के लिए दिल बड़ा करके गलती की कि फिर उनके दूसरे इबादत गाहों पर हमला किया जा रहा है?
अयोध्या बाबरी मस्जिद के issue में मुस्लिम समाज ने यह बताया कि हम लॉ ऑफ the land को मानने वाले हैं, हम कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को मानने वाले हैं, हम सब्र से काम करने वाले हैं। हमने Sambhal के फर्स्ट सर्वे में भी सब्र से पेशेंटली काम किया।
हम्म।
Sambhal का जो फर्स्ट सर्वे हुआ वहां पर कोई गड़बड़ी नहीं हुई, जो जो कोर्ट के इंस्ट्रक्शंस पर हुआ वहां पर कोई पथराव नहीं, कोई कोई गड़बड़ी नहीं हुई। मगर सेकेंड सर्वे जो इलीगल तरीके से किया गया उसमें वहां पर इलीगल सर्वे भी हुआ, इलीगल तरीके से शूटिंग भी हुई, इलीगल तरीके से वहां के एमपी एमएलएस और 2000 से ज्यादा लोगों के ऊपर एफआईआर हुई। ये ज्यादा एकदम कंसर्न करने की बात है, बहुत ज्यादा अफसोसनाक है। तमाम लोगों को, मिल्लत के जिम्मेदारान और तमाम समाज के जिम्मेदारान को मिल बैठकर सोचने की जरूरत है कि देश किस दिशा पर जा रहा है। क्या ये देश के एकता, अखंडता, सेकुलरिज्म, गंगा जमुना तहजीब के लिए ये बातें ठीक है? ये सोचने की जरूरत है, क्योंकि रूलिंग क्लास वो पोलराइज कर कर हमेशा के लिए पावर में रहना चाहता है। देश की सिविल सोसाइटी के, वो देश के जिम्मेदारान को ये सोचने की जरूरत है कि देश किस तरफ जा रहा है। तो लिहाजा मैं यही कहूंगा कि Sambhal के issue में जिसने पांच बेकसूर नौजवानों पर किलिंग की, उनको सख्त से सख्त पनिशमेंट होनी चाहिए।
ये जिस तरह से आप Sambhal का जिक्र कर रहे हैं, यहाँ पर एक यात्रा निकली थी, कांवड़ यात्रा बोल के, वहाँ पर कई हिंदू सड़कों पर गाड़ियों को तोड़फोड़ कर रहे थे, हमले कर रहे थे, जख्मी कर रहे थे लोगों को। वहाँ पर किसी तरह की फायरिंग नहीं की गई, किसी तरह का वहाँ पर हमला नहीं किया गया, police वहाँ पर फायरिंग नहीं करती, किसी को जख्मी नहीं करती। वहीं मस्जिद के मामला आता है तो मुसलमानों के ऊपर गोलियां चलाई जाती हैं। वीडियो हमने देखे हैं कि मारो, फायरिंग करो, गोलियां चलाओ बोलकर बड़े अहदेदार ऑफिसर्स वहाँ पर उनको इंस्ट्रक्शंस देते हैं। मुसलमानों को वहाँ पर मार कर ढेर किया जाता है, कत्ल किया जाता है। यहाँ पर जिस तरह से आप देखिए, पॉलिटिकल पार्टी तो अपनी तरफ है, एडमिनिस्ट्रेशन और जो लॉ को महफूज करने की जो तंजीमें हैं, जो police डिपार्टमेंट हैं, ये लोग खुद जो है ना इन्वॉल्व होकर मुसलमानों को टारगेट कर रहे हैं, इस तरह से नज़र आ रहा है। क्या कहेंगे?
यही कहूंगा कि मुंसिफी कातिल है, जिसे इंसाफ करना है, जो कानून के रखवाले हैं वही कातिल हैं Sambhal में, वही लोग सेलेक्टिव एक्शन करते हैं। जबकि इक्वालिटी बिफोर लॉ, हर एक के लिए लॉ इक्वल होना चाहिए, मगर सेलेक्टिव एक्शन लिया जाता है जो ज्यादा कंडेमनेबल है। और यहाँ पर बदकिस्मती से कानून के रखवाले कानून को अपने हाथ में लिए हैं। कभी सर्वे बेरोजगारी पर किया गया, कभी सर्वे महंगाई पर किया गया, कभी सर्वे कास्ट सेंसस पर किया गया। ये जो देश के रियल इश्यूज हैं इसके ऊपर सर्वे की बात नहीं होती। तो ये नॉन इश्यूज को देश के नुकसान के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, जो रियल इश्यूज को छोड़ दिया जा रहा है।
पर्टिकुलर एक कम्युनिटी को जिस तरह से यहाँ पर टारगेट किया जा रहा है, उसके साथ साथ आप देख सकते हैं कि मेन स्ट्रीम मीडिया भी जो लगातार वही कम्युनिटी को जालिम बताती है, पत्थरबाजी बताती है, पत्थर मारने वाले बताती है, जिहादी बताती है। मेन स्ट्रीम मीडिया का किस तरह से इसमें किरदार अदा हो रहा है?
मैं पहले भी बोल चुका हूं कि मेन स्ट्रीम मीडिया को चुल्लू भर पानी में डूब मर जाना चाहिए, इसलिए कि पांच शहीदों के ऊपर पांच लाशों के ऊपर वो रूलिंग क्लास के जूते चाटने के लिए उसे भी गलत बता रहे हैं। इतना झूठ बताते हैं। पांच मासूम लोगों का कत्ल Sambhal में हो गया, मगर बावजूद उसके ये कहते हैं कि उन्होंने पथराव किया। वो लोग बाजार से सामान लेकर आने के लिए बेकसूर लोग गए थे वहां पर। वो लोगों की बच्चों की उम्रें क्या थी, सत्रह साल, अठारह साल, उन्नीस साल। ऐसे लोगों को main stream media stone pelter बता रही है, जबकि उनका कोई रोल ही नहीं है। तो ऐसी मेन स्ट्रीम मीडिया चुल्लू भर पानी में डूब मर जाना चाहिए।
जिस तरह से ये हरकतें हो रही हैं, क्या मुसलमानों को उकसाने की कोशिश की जा रही है? क्या शहर मुल्क का माहौल ख़राब करने की कोशिश की जा रही है? किस तरह से आप इसको देखते हैं?
हंड्रेड परसेंट यही बात है कि एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को टारगेट करते हुए प्रोवोक कर रहे हैं। प्रोवोक करेंगे, प्रोवोकेशन के बदले में अगर कोई किस्म का एक्शन मुस्लिम कम्युनिटी लेंगी तो उसे फिर बताएंगे कि ये कानून के खिलाफ वर्जी है, ये कानून को नहीं मानने वाले हैं। जबकि आप देखिए, कानून का ही सहारा लेकर ये विष्णु गुप्ता आ रहा है, लोगों को गुमराह कर कर बता रहा है कि सर्वे करने में क्या बुराई है। अरे प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट है, वहां पर सर्वे करने से क्या फायदा होने वाला है, जबकि एक एक्ट मौजूद है, कानून मौजूद है और वो कानून कह चुका है कि इसका नेचर कैरेक्टर नहीं चेंज किया जा सकता, तो सर्वे करने की जरूरत क्या है? सर्वे कर कर सिर्फ लोगों के सेंटिमेंट्स को हर्ट करने की कोशिश की जा रही है, इमोशनल को हर्ट करने की कोशिश की जा रही है। मैं अवाम से यही करूंगा कि हम सब्र के साथ पेशेंटली हम डील करेंगे और हमें Ajmer Sharif के जिम्मेदारान पर पूरा भरोसा है कि वो कानूनी लड़ाई बड़े स्ट्रांग तरीके से करेंगे। अगर खुदा ना खास्ता इसके ऊपर रोडों पर उतरने की बात आएगी तो हम सिर्फ एक कॉल का वेट कर रहे हैं कि हम Ajmer Sharif की Darga के साथ हैं। हमारी अकीदत, मोहब्बत, उनसियत, तमाम चीजें गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह से जुड़ी हुई है और रोज़े क़यामत तक हमारी नस्लों की भी इसी तरीके से अकीदत जुड़ी ही रहेंगी।
जिस तरह से आप बारगाह ख्वाजा गरीब नवाज के जो वहाँ के मुतवल्ली हैं, जो ज़िम्मेदार हैं, उनका आपने जिक्र किया, उनको हमने देखा है कि वक्फ अमेंडमेंट जब बिल की बात आ रही थी, एक्ट वहाँ पर जब फैसला लिया जा रहा था, वो लोग तो उसके ताईद में खड़े नजर आए हैं और कहीं ना कहीं वो BJP के साथ ताईद में हमेशा नजर आते हैं। तो आज ये जो उनकी ही Darga का वहाँ पर मामला सामने आया है, वो आज मुखालिफत कर रहे हैं, इसको किस तरह से देखते हैं आप?
देखिए, वो issue इररिलेवेंट issue है आज के इंटरव्यू से हमारे। वो उनका एक पोजीशन उन्होंने क्लियर किया, उसके ऊपर बहुत सारे हमारे मिल्ली दानिश्वरान हजरात कह चुके हैं।
नहीं, कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं यहाँ पर सवाल सवाल पूछने का, सुनिए सुनिए, सवाल पूछने का मकसद ये है, मुसलमानों में एकता नहीं है, मुतवल्लियों में, बारगाहों के जिम्मेदारों में अगर एकता नहीं है तो कहीं ना कहीं इस तरह के हमले तो होंगे ना।
मैं सिर्फ मैं मैं तो बस ये ऐसे ही डिस्प्यूटेड क्वेश्चंस का आंसर्स करने से इत्तिहाद बिगड़ने का पूरा चांस होता है। अब अब वो भी समझ गए होंगे कि कुत्ते की दुम टेढ़ी की टेढ़ी ही रहने वाली है। आपको कानून का सहारा लेना है, आपको कॉन्स्टिट्यूशन का सहारा लेना है, आपको लड़कर ही हम अपने चीज़ों की हिफाजत कर सकते हैं। यकीनन अमन अमान, सलामती, शांति हमें रखनी है। उसके साथ साथ हम इत्तेहाद इत्तेफाक के साथ पूरे एक कलमे की बुनियाद पर हमें आगे बढ़ना है, आगे बढ़कर दूसरे मजहब के साथ भी अपने ताल्लुकात को अच्छे हमवार कर कर, जो आज भी बहुत सारे बहुत सारे हिंदू भाई हैं जो अजमेर की जो Darga का मसला है जिसे पसंद नहीं कर रहे हैं, बहुत सारे अच्छे जहन के हिंदू भाई हैं जो चाहते हैं कि इस तरीके का नफरत का माहौल हिंदुस्तान में ना बने। वो चाहते हैं कि ऐसा हिंदुस्तान बने जिसमें हर एक की हर एक की तरक्की हो, हर एक का हक मिले, हर एक का हिस्सा मिले। ऐसे बहुत सारे लोग हैं, ऐसे कुछ शरपसंद अनासिर हैं जिसकी वजह से हर एक समाज बुरा नहीं हो सकता। हर समाज में कुछ ना कुछ ऐसे इंतशार बर्पा करने वाले लोग होते हैं, उसी में से ये विष्णु गुप्ता एक है जो अपनी चीप पब्लिसिटी के लिए देश का नुकसान करने की एक नापाक कोशिश कर रहा है।
जी, इसके अंदर आपने जिस तरह से रूलिंग पार्टी का जिक्र किया, रूलिंग पार्टी का इसमें इन्वॉल्वमेंट है, कहीं ना कहीं मुसलमानों को रूलिंग पार्टी BJP की तरफ से जो है ना टारगेट किया जा रहा है, तो इसमें अपोजिशन का किस तरह से किरदार है?
अपोजिशन
आप एक कांग्रेस पार्टी से जुड़े हैं, कांग्रेस पार्टी भी नेशनल पार्टी है, कांग्रेस पार्टी किस तरह से अपना किरदार निभा रही है मुसलमानों के जब ये तमाम इश्यूज आ रहे हैं, इस पर क्या कांग्रेस पार्टी की तरफ से इकदाम उठाए जा रहे हैं?
आज एलओपी rahul गांधी जी ने Sambhal जाने की कोशिश की, प्रियंका गांधी जी के साथ में, वहां का एडमिनिस्ट्रेशन उन्हें आने की इजाजत नहीं दिया। ये कहा कि 144 सेक्शन नाफिज है, वहां पर आप नहीं जा सकते। तो rahul गांधी जी ने कहा कि मैं अकेला जाना चाहता हूँ, 144 सेक्शन तो अट्रैक्ट नहीं होगा, तो उन्हें अकेला भी जाने इजाजत नहीं दी गई। तो माहौल वहां पर खराब ना हो इसलिए वापस वहां से निकल गए, वरना पूरा हाईवे जैम हो गया था। वहां के वहां वहां के लोगों को परेशानी ना हो, वापस निकल गए। और पार्लियामेंट में मुसलसिल इसकी आवाज़ उठा रहे हैं, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट को इम्प्लीमेंट करने की डिमांड की जा रही है और Sambhal के issue के ऊपर भी आवाज़ उठाया जा रहा है। बेकसूर पांच नौजवानों के किलिंग्स के ऊपर इन्वेस्टिगेशन, जुडिशल इंक्वायरी की मांग की जा रही है और उन्हें जो मर्डर किए हैं उनको पनिशमेंट की मांग पार्लियामेंट में मुसलसल की जा रही है। और 100% जब तक Sambhal के पांच नौजवानों के साथ इंसाफ नहीं होता, कांग्रेस पार्टी और सिविल सोसाइटी सब लोग जो इंसाफ पसंद है वो आवाज़ें उठाते ही रहेंगे।
ठीक है, Sambhal की जब आप बात कर रहे हैं वहाँ तो BJP की गवर्नमेंट है, वहाँ पर आप लोग कुछ नहीं कर सकते। जब बात Karnataka की अगर हम करेंगे, Karnataka में तो कांग्रेस हुकूमत है, Karnataka में भी कई ऐसी जगहें हैं जैसे आप आपने सुना होगा हाल ही में बीदर डिस्ट्रिक्ट बसव कल्याण में भी वहाँ पर क्लेम किया जा रहा है और ऐसे कई इंसिडेंट्स हमारे सामने लगातार सामने आ रहे हैं, उस पर कांग्रेस पार्टी क्या काम कर रही है?
नहीं, उसी के ऊपर हर जगह पर ये काम हो रहा है कि ऐसे हमारे डिस्ट्रिक्ट इंचार्ज मिनिस्टर ऐसे जो फ्रिंज एलिमेंट्स हैं उनके ऊपर सख्त नज़र रखे हुए हैं। जहां कहीं भी ऐसा मामला पेश आता है इमीडिएटली ऐसे फ्रिंज एलिमेंट्स को गिरफ्तार किया गया, पनिशमेंट दी गई, जेल के पीछे डाला गया। हमारे पास Karnataka में ऐसे बहुत सारे रिकॉर्ड्स हैं जो भी जो भी सेकुलरिज्म और हमारी यूनिटी को तोड़ने की जो कोशिश करता है, जो मज़हब की बुनियाद पर लोगों में एक डिवीज़न जो पैदा करता है, ऐसे लोगों को जेल में हमारी गवर्नमेंट में डाला है। अगर ऐसा फ्रिंज एलिमेंट्स काम करेंगे तो उन्हें जेलों में डाला डाला जाएगा, उन्हें जेलों को जाना पड़ेगा।
जिस तरह से आप देख सकते हैं मुल्क भर में जो ये हालात पेश आ रहे हैं, एक तरफ रूलिंग पार्टी है, दूसरी तरफ अपोजिशन के तमाम लोग, जिस तरह से आपने बताया कांग्रेस पार्टी के पार्टी भी इसके ऊपर काम कर रही है। हम उम्मीद करते हैं कि आगे ये तमाम इश्यूज़ पर जो है ना मजबूती से आप लोग काम करेंगे। लेकिन जिस तरह से अजमेर Darga की बात आती है, वहाँ पर मुसलमानों के अलावा दीगर मज़हब के लोगों की वहाँ पर आस्था जुड़ी हुई है। कई हिंदू हैं, सिख हैं, क्रिश्चियंस हैं, तमाम के कम्युनिटी के लोग वहाँ पर आते हैं। तो आज ये जो मामला पेश आ रहा है, तमाम जो वहाँ के मुरीदीन हैं, वहाँ के चाहने वाले हैं, वहाँ पर जाने वाले हैं, उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे?
बस यही मैसेज देना चाहूँगा कि हर दौर में फितने पैदा होते हैं और फितनों का ख़ात्मा हम देखते हैं कि उनका हशर भयंकर हशर होता है। तो हम देखेंगे कि ये विष्णु गुप्ता और ऐसे बहुत सारे फ्रिंज एलिमेंट्स का भी हशर हम ही हम अपने आँखों से देखेंगे, क्योंकि गरीब नवाज सरकार की वो ऐसी तक़द्दुस है, आपने हिंदुस्तान में आकर अमन, शांति, सलामती और तौहीद का पैगाम दिया। आप ही का सदका है जो आज हम कलमा गो हैं हिंदुस्तान में, आप ही की मेहरबानी से आज हम कलमा गो हैं। और पूरी उम्मीद यही है कि जो गरीब नवाज सरकार ने अपने हुक्म से ऊँटनियाँ जहाँ पर बैठी हुई हैं उन्हें उठने नहीं दिया, अना सागर को सुखा दिया अपनी जलालत से, और इंशाअल्लाह ताला ऐसे फ्रिंज एलिमेंट का भी हशर बहुत भयंकर होगा, आप देखेंगे। और जो गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने इस देश में आकर शांति सलामती का पैगाम, मोहब्बत, अमन, भाईचारगी, सूफीज़म का पैगाम जो दिया है, यह पैगाम रोज़ क़यामत तक जारी रहेगा। ऐसे फितने उठेंगे, ख़त्म होंगे। हमें सब्र के साथ कानून को पकड़ते हुए आगे चलना है और Ajmer Sharif के ज़िम्मेदारान के इंस्ट्रक्शंस को, उन, उन उनके तमाम चीज़ों को देखना है और उम्मीद है कि ये ऐसे फ्रिंज एलिमेंट्स को Ajmer Sharif के ज़िम्मेदारान देख लेंगे।
बहरहाल आखिर में बाबा, जिस तरह से अभी कोर्ट में ये मामला चल रहा है और तमाम मज़हब के लोग इसके ऊपर नज़र लगाए बैठे हैं, किस तरह से आप एक मैसेज देंगे कि किस तरह से मुसलमानों को आने वाले दिनों में अगर इस तरह के हादसा पेश आते हैं तो किस तरह से उन्हें रिएक्ट करना है, क्या क्या इकदाम उन्हें उठाने हैं और तंजीमों को किस तरह से मिलकर काम करना है, क्या मैसेज देंगे?
पूरी हिकमत अमली के साथ हमें काम करना है, मगर हिकमत के नाम पर बुज़दिली के मुजाहरे भी नहीं करना है। हमें अपने जो अकाबरीन हैं, उलमाए कराम हैं, मुस्लिम पर्सनल बोर्ड है, मिल्ली तंजीमें हैं, इन लोगों के डायरेक्शंस को, इन लोगों के जो रहनुमाई होती है, इसकी इसकी रहनुमाई में हमें चलने की ज़रूरत है। Ajmer Sharif के जो मसला है उसमें Ajmer Sharif के ज़िम्मेदारान की रहनुमाई में हमें एक्ट करने की ज़रूरत है। अपने तरफ से ऐसे इश्तियाल पसंद बयानात ना दें ताकि जो फ्रिंज एलिमेंट का मकसद है वो मकसद में वो लोग कामयाब हो। हमें सब्र के साथ Ajmer Sharif के ज़िम्मेदारान के जो रहनुमाई होंगी उसके ऊपर एक्ट करने की ज़रूरत है। बस हमें पूरा यकीन भी है Ajmer Sharif के ज़िम्मेदारान पर कि वो कानूनी जंग लड़ेंगे और गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह के सदक़े में वो हंड्रेड परसेंट जीतेंगे। और साथ ही साथ ज़रूरत अगर पड़ेगी सड़कों पर आने की तो आपके हुक्म के मुंतज़िर हैं। हम तमाम लोग भी गरीब नवाज सरकार के बारगाह के साथ हैं, वहाँ के ज़िम्मेदारान के साथ हैं।